माध्य प्रदेश के स्वास्थ मंत्री और खंडवा जिले के प्रभारी मंत्री तुलसी सिनावट ने कहा कि खालवा विकास खंड के ग्रामिनों के साथ प्राओधानों के तहत अधिक्तम सहयत्ता स्विक्रत की जा रही है इस आउसर पर कलेक्टर श्री मतित तन्वी सुन्द्रियाल, पुलिस अधिक्षक डॉक्टर शिव दयाल सीह, जीला पंचाथ के मुख्य कार्य पालन अधिकारी राजे सीह, SDM हरसुद अशोक जाधव सहित सभी पदाधी कार्यों को अपने अपने कार्य सोपे गएं। आशापूर के पुराने पुल में भारी वर्षा से हुई छती को भी देखा, तथा सेतु निगम वा सड़क विकास निगम के अधिकारियों से फोन पर चर्चा कर कल से ही पुल मरमत का कार्य प्रारंब करने के निर्देश दिये। इस अवसर पर बताया गया कि लगभग 55 लाख रुपे इस पुल की मरमत के लिए स्विकरत किये गए हैं। अधिवासी दिवस हर्शो उल्लास के साथ मनाया गया। खालवा मंडी प्रांगण में आधिवासी दिवस पर रंगा रंग कार्यक्रम भी प्रस्तूत किये गए। खंडवासे सम्वा दत्या की रिपोर्ट जो ये कार्यक्रम रखा गया है। इसमें आपने जो जो संदेश दिये हैं क्या वो पूरे होंगे। सब्सक्राइब है पदापदा में पंडी जी से लेकर, जय जवाज जय के साथ में नारा देने वाले, दाल बातो साथी जी से, हमारे राजू जी से लेकर, और आज मुझकुमती जो गोश्ना है की है, मैं आदिवासी समाज की ओर से, उनका बाहर व्यक्तर नहीं, और उनका सोच, उनकी विचार ताना को, मैं उनको ज़तने आदिवादेका हूँ, जिको ने कहा, सामाज की विकास आदी वचिक, को की हमारे सामाज की नीजसी समाज की जाच को, इने बहुत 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 देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना भुलें